तो देखो क्वेश्चन एक और ट्रिग्नोमेट्री से लिया गया क्वेश्चन है। If cos cosec theta b by a then sec theta is equal to what. Sec theta का वैल्यू हमें निकालना है। बहुत इजी क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को तो बहुत ही हम लोग सरलतापूर्वक बना सकते हैं। एक हम अगर डायग्राम ड्रॉ कर देना तो ज़्यादा आसान होगा तुम लोगों के लिए समझने में। चलो ये एंगल को हम लोग मान लेते हैं थीटा, जो याद रखना हमेशा जो trigonometric functions के साथ थीटा होता है हमेशा एक्यूट एंगल होता है, ठीक है, एक्यूट एंगल को रिप्रेजेंट करता है। इसका नाम दे देते हैं हम लोग ए बी सी, एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है। इसी के थ्रू हम लोग क्वेश्चन को करेंगे। और यहाँ पर हम लोग के पास है क्या चीज़ कि cosec theta बराबर है b/a, ठीक है। तो बकरी की आवाज़ पे ध्यान नहीं देना है, कॉन्सेप्ट पे ध्यान देना है। यहाँ पे देखो क्या है कि हम लोग को याद रखना है वही पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले या पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, जिससे भी याद रखना है। और साइन थीटा के लिए ये था फार्मूला कि sine theta is equal to था पी बाई एच, जबकि cosec theta इसका रेसिप्रोकल होता है यानी एच बाई पी होता है। क्लियर है ना। तो यहाँ पर हम लोग को पता है हाइपोटेनस की जगह पर क्या है बी, मतलब हाइपोटेनस हमें पता है बी, क्लियर। और पी मतलब परपेंडिकुलर, और थीटा के सामने जो होता है वो परपेंडिकुलर, और परपेंडिकुलर यहाँ पर क्या है ए है। ध्यान से देखोगे इस चीज को तो ये तुम्हें दिख रहा है हाइपोटेनस और ये तुम्हें क्या दिख रहा है परपेंडिकुलर। तो हाइपोटेनस पता, परपेंडिकुलर पता, बेस व्हाट, बेस तो पता है नहीं, तो सबसे पहला काम मेरा क्या होगा बेस निकालना। बेस यानी कि बीसी, तो BC is equal to base is equal to क्या हाइपोटेनस का स्क्वायर माइनस का परपेंडिकुलर स्क्वायर। कहानी खत्म है यहीं पे, क्वेश्चन बन चुका है। आप देखो sec theta, सेक किसका रेसिप्रोकल था, कॉस का रेसिप्रोकल, और cos theta is equal to था b/a, तो sec theta is equal to क्या होता है h by b, h by b. तो एच मतलब हाइपोटेनस, हाइपोटेनस बोले तो बी, जबकि बेस बोले तो क्या निकल के आया था under root B square minus A square, और यही अपना फाइनल आंसर है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। तो देखो यहाँ पे ये पी नहीं है, बेस है, बी है, ठीक है, बाय मिस्टेक लिख दिए थे।